Study IQ bank and SSC, शुरुआत से सफलता तक।
Hello everyone, welcome to studyiq Bank and SSC। तो जैसा कि आपको पता है कि आप सभी के लिए नो योर बैंकिंग कॉन्सेप्ट की एक सीरीज मैंने स्टार्ट की हुई है और इस सीरीज में आज हम लोग करने वाले हैं पार्ट फाइव। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं कि आज हमारे लिए टॉपिक क्या होने वाला है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Cooperative Banks के बारे में। देखो, जो हमने लास्ट क्लास की थी उसके अंदर हम लोगों ने बात की थी कमर्शियल बैंक्स के बारे में। तो आज का जो हमारा सेशन रहेगा ये किसके बारे में रहेगा, ये Cooperative Banks के अराउंड जो है आज का हमारा सेशन आपको देखने को मिलेगा। तो आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे कि Cooperative Banks क्या होते हैं, इनका ऑब्जेक्टिव क्या है, ये सारी चीजें आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले उस चार्ट की तरफ चलते हैं जहां से हम लोगों ने स्टार्ट किया था। तो सबसे पहले हम लोगों ने बात की थी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में, ये हमारा एपेक्स बैंक है, सेंट्रल बैंक है। इसके बाद हमने क्लासिफिकेशन देखा था शेड्यूल बैंक्स और नॉन शेड्यूल बैंक्स का। उसके बाद हमने लास्ट क्लास में बात की थी कमर्शियल बैंक्स के बारे में और डिटेल में हमने public sector banks, private sector banks, foreign banks और रीजनल रूरल बैंक्स की बात की थी। आज हमारा जो सेशन है ये अराउंड होने वाला है Cooperative Banks के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और शुरुआत करते हैं। पहले बात करते हैं कि कोऑपरेटिव बैंक होते क्या हैं। देखो, जहां पे अगर हम Cooperative Banks की बात करें तो इसका जो नाम है इसी से आपको जो है इसके बारे में समझ में आ जाएगा। एक तरीके से कॉपरेशन यानी कि म्यूचुअल बेनिफिट्स की यहाँ पर जो है बात की जा रही है। तो cooperative banks in India hold a unique place in the country. तो आप देखोगे कि Cooperative Banks का जो रोल है हमारी कंट्री में, ये आपको एक एक्सेप्शनल और बहुत ही उम्दा जो है रोल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, क्योंकि इनका जो वर्किंग है वो बहुत ही डिफरेंट है। ये क्या करते हैं, ये कम्युनिटी बेस्ड या कम्युनिटी फोकस्ड अप्रोचेस जो है ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी जब हम लोग किसकी बात करते हैं, Cooperative Banks की बात करते हैं। Offering a community-focused approach to the banking, they are crucial for facilitating financial inclusion, particularly in the rural and the agriculture sector. तो रूरल एरियाज की अगर मैं बात करूं या फिर मैं एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करूं तो यहाँ पर आपको जो है इंपॉर्टेंट रोल देखने को मिलेगा किसका, Cooperative Banks का, when it comes to the growth and development, या फिर मैं बोलूँ कि क्रेडिट अवेलेबिलिटी में आपको Cooperative Banks का जो है रोल रूरल एरियाज या एग्रीकल्चर सेक्टर में आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल Cooperative Banks का ही देखने को मिलेगा। ठीक है, जो कि एक एक क्या बोलते हैं, एक कॉपरेशन और म्यूचुअल बेनिफिट्स पे काम करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो कस्टमर्स होते हैं वही इसके ऑनर्स भी होते हैं। तो ये बात हम लोगों ने लास्ट क्लास में भी की थी। फीचर्स की बात कर लेते हैं कि Cooperative Banks के फीचर्स क्या होते हैं। तो they belong to the their member only. तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जो ऑनर्स होते हैं वही इस बैंक्स के क्या होते हैं, कस्टमर्स आपको देखने को मिलेंगे। Thus it can be said that the customers are the owners of these banks. तो ये कहा जा सकता है कि जो कस्टमर्स होते हैं वही इस बैंक के ऑनर्स होते हैं। The cooperative banks are named so because they have a cooperation of the stakeholders as the motive. तो yes, इनका नाम ही इसी इसीलिए रखा गया है। बट यहाँ पे अगर कोई डिसीजन लेना होगा तो वो किस प्रिंसिपल के बेसिस पे लिया जाता है, तो वन पर्सन वन वोट जो है यहाँ पे आपको एक प्रिंसिपल देखने को मिलेगा जिसके थ्रू जो है Cooperative Banks को ऑपरेट किया जाता है। In decision making Making and and are manage on the basis of cooperation, self help and no profit no loss के जो है ऑब्जेक्टिव के ऊपर ये काम करते हैं। एंड यस, यहाँ पे आप लेंडिंग तो देखो ही, यानी कि जो कस्टमर्स होते हैं इनको जो है लेंड या क्रेडिट प्रोवाइड तो किया ही जाता है, बट एक तरीके से यहाँ पे डिपॉजिट जो है ये भी एक्सेप्ट किए जाते हैं। So this is about the cooperative banks. But again अगर हम इनके रेगुलेशन की बात करें कि मैम फिर इनको रेगुलेट कौन करेगा, तो यहाँ पे जब हम रेगुलेशंस की बात करेंगे तो आप देखोगे कि दो इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपको, अ, जो है इंपॉर्टेंट बॉडीज देखने को मिलेंगी जो कि रिस्पॉन्सिबल है for the regulation of cooperative banks. पहले हम बात करेंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो यहाँ पे जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है 1949 का और यहाँ पे जो बैंकिंग लॉज एक्ट है 1965 का, उसके तहत आरबीआई को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी, दी जाती है कि जो बैंकिंग एस्पेक्ट है इन बैंक्स का, Cooperative बैंक्स का, उसको ये मैनेज करेंगे। जैसे कि कैपिटल एडिक्यूसी की बात करें, रिस्क कंट्रोल की बात करें या लैंडिंग नॉर्म्स की बात करें, तो ये किसका पार्ट आता है, यहाँ पे आप रेगुलेशन देखोगे किसका, आरबीआई का। बट अगेन यहाँ पे रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज भी रिस्पॉन्सिबल है when it comes to the regulation of cooperative banks. तो यहाँ पे बोला जाता है रिस्पेक्टिव स्टेट और सेंट्रल, ठीक है, तो उनके जो रिस्पेक्टिव स्टेट और, और जो सेंट्रल है, यहाँ पे रजिस्ट्रार ऑफिस जो है वो रिस्पॉन्सिबल है कोऑपरेटिव सोसाइटीज के for the regulation of these bank. They are responsible for regulation of management related aspect. तो यहाँ पे बैंकिंग रिलेटेड एस्पेक्ट्स के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, आरबीआई। बट यहाँ पे regulation of management related aspects के लिए जो, अ, स्टेट्स के हो या फिर मैं बोलूँ कि सेंटर के जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज के रजिस्ट्रार हैं वो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल है। जैसे कि इनकॉर्पोरेशन हो गया, कोऑपरेटिव बैंक्स का रजिस्ट्रेशन हो गया, मैनेजमेंट हो गया, ऑडिट हो गया, ये सारी चीजों के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, रजिस्ट्रार ऑफ स्टेट और सेंटर। I hope. और बैंकिंग एस्पेक्ट की बात करेंगे तो आरबीआई रिस्पॉन्सिबल है। एक्ट कौन सा आएगा, तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट एक्ट दिए हुए हैं, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट एंड दूसरा होगा बैंकिंग लॉज एक्ट 1965। अब यहाँ पे एक ना इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है जो भी आपको पता होना ही होना चाहिए, that is related to the banking regulation amendment act 2020। अब यहाँ पे क्या क्या कहा जा रहा है कि यहाँ पे एक अमेंडमेंट होता है, ठीक है, जिसके चलते हुए आरबीआई को जो है यहाँ पे, uh, it is aim to bring all the urban cooperative banks and multi state cooperative banks under the direct supervision of RBI. तो ये जो अमेंडमेंट होता है, ठीक है, इस अमेंडमेंट के चलते हुए जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स हैं या फिर मैं बोलूँ कि multi state state cooperative banks हैं, इनको डायरेक्ट सुपरविजन में लेकर आया जाता है आरबीआई के। तो ये अमेंडमेंट 2020 में होगा, किसके अंदर, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंदर, जो कि हमने पीछे पढ़ा, ठीक है। तो इसके अंदर एक रेगुले एक, अ, अमेंडमेंट होगा 2020 में, जिसके चलते हुए जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स हैं और मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स हैं ये डायरेक्ट कंट्रोल में आएंगे या सुपरविजन में आ जाते हैं किसके, आरबीआई के। ऑलराइट, अब ये चार्ट आप देखिएगा जिसके अंदर हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, कोऑपरेटिव बैंक्स की जो है हम इस चार्ट के चलते हुए बात करने वाले हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पे आप, अ, थोड़ा सा कैटेगराइजेशन की बात करेंगे तो स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो जब हम कोऑपरेटिव बैंक्स की बात करेंगे तो ये अगेन दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स और दूसरे होते हैं रूरल कोऑपरेटिव बैंक्स।
अर्बन Cooperative Banks की बात करें तो ये शेड्यूल बैंक्स होते हैं और नॉन शेड्यूल बैंक्स होते हैं। नेक्स्ट अगर हम रूरल Cooperative Banks की बात करेंगे तो एक होते हैं शॉर्ट टर्म कोऑपरेटिव्स और दूसरे होते हैं लॉन्ग टर्म कोऑपरेटिव्स। तो चलिए यहाँ पे हम लोग एक एक करके बात करते हैं कि ये क्या होते हैं, इनके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, रूरल कोऑपरेटिव्स के बारे में। तो जब हम रूरल कोऑपरेटिव्स की बात करेंगे तो अगेन आपने इनका स्ट्रक्चर देखा होगा कि इनको डिवाइड किया गया है दो में, long term cooperatives and short term cooperatives. अगर हम लोग बात करें शॉर्ट टर्म कोऑपरेटिव्स के बारे में तो ये जो शॉर्ट टर्म कोऑपरेटिव्स होते हैं ये थ्री टीयर सिस्टम में काम करते हैं। तो अगेन आपको शॉर्ट टर्म कोऑपरेटिव्स का जो डिवीजन है वो तीन तरीके से देखने को मिलेगा। एक डिवीजन होता है जो विलेज लेवल पे है, दूसरा डिस्ट्रिक्ट लेवल पे और तीसरा कहाँ पर होगा, स्टेट लेवल पे आपको इनका डिवीजन देखने को मिलेगा। ऑलराइट, तो सबसे पहले हमने बात की कि जो Cooperative Banks होते हैं ये फर्दर क्लासिफाइड है as urban cooperative banks and rural cooperative banks. उसके बाद हमने अर्बन Cooperative Banks में शेड्यूल और नॉन शेड्यूल बैंक्स देखे, बट यहाँ पे अगर हम रूरल Cooperative Banks की बात करेंगे तो इनका, इनका जो डिवीजन है हमने देखा लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म। शॉर्ट टर्म की बात करें तो यहाँ पे तीन तरीके से क्लासिफिकेशन किया गया है। वो Cooperative Banks जो कि विलेज लेवल पे काम करते हैं, उसके बाद आते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करने वाले और उसके बाद आते हैं यहाँ पे स्टेट लेवल पे काम करने वाले। और जो विलेज लेवल पे काम करते हैं उनको प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज कहा जाता है। जो स्टेट डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करते हैं उनको सेंट्रल Cooperative Banks कहा जाता है और जो स्टेट लेवल पे काम करते हैं उनको स्टेट Cooperative Banks कहा जाता है। अगेन अगर हम लॉन्ग टर्म की बात करें तो यहाँ पे चलते हैं फटाफट से, तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको डिटेल में देखने को मिलेगा। तो शॉर्ट टर्म की बात करें तो यहाँ पे जो मनी लेंड की जाती है वो एक साल के लिए की जाती है और मेजरली इनका पर्पस क्या है, प्राइमरी लेवल पे की जा रही है। तो मेजरली जो पर्पस होता है वो जैसे कि कल्टीवेशन की एक्टिविटीज के लिए, buying and selling of seeds, fertilizers, तो इन सभी चीजों के लिए जो मनी लेंड की जाती है उसको बोला जाता है शॉर्ट टर्म कोऑपरेटिव। जो भी यहाँ पे बैंक्स करते हैं उनको short term rural cooperative banks कहा जाता है। अगेन अगर हम लॉन्ग टर्म की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे टू इंपॉर्टेंट बैंक्स। एक होते हैं state cooperative agriculture and rural development, दूसरे होते हैं primary cooperative long term agriculture and rural development. तो ये आपको दोनों लॉन्ग टर्म में देखने को मिलेंगे। अब जरा देख लेते हैं कि मैम ये कैसे काम करते हैं, क्योंकि शॉर्ट टर्म वाला हमने तीन का क्लासिफिकेशन देख लिया, विलेज लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल और स्टेट लेवल। हमने इनका वर्किंग भी देख लिया और हमने ये भी देखा कि यहाँ पे जो लैंडिंग होगी वो अप टू वन ईयर तक आपको देखने को मिलेगी। अब अगर हम state cooperative agriculture and rural development की बात करें तो इनका जो फोकस होता है वो प्रोवाइड करने में क्या, लॉन्ग टर्म क्रेडिट। बट ये जो लॉन्ग टर्म के लिए जो क्रेडिट प्रोवाइड किया जाएगा ये किस लिए प्रोवाइड किया जाएगा, ये एग्रीकल्चरल और रूरल डेवलपमेंट पर्पसेस के लिए ये क्रेडिट दिया जाएगा। तो इनको बोला जाता है state cooperative agriculture and rural development. तो जो क्रेडिट यहाँ पे लंबे समय के लिए दिया जा रहा है वो एग्रीकल्चर पर्पसेस के लिए और डेवलपमेंट पर्पसेस के लिए दिया जा रहा है। नेक्स्ट है primary cooperative agriculture and rural development. अब यहाँ पे क्या फोकस है, तो यहाँ पे जो भी प्रोवाइड की जा रही है financial services to the rural areas, तो यहाँ पे जो टारगेट किया जाएगा वो very specifically small marginal farmers और agricultural labours and rural artisans को जो है टारगेट किया जाएगा। अगेन टर्म क्या होगा, लॉन्ग टर्म ही आपको टर्म देखने को मिलेगा। यहाँ पे पर्पस है, यहाँ पे टारगेट ग्रुप है। तो I hope कि आपको जो डिफ्रेंसिएशन है वो समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से लॉन्ग टर्म कोऑपरेटिव्स को और किस तरीके से जो है शॉर्ट टर्म कोऑपरेटिव्स को डिवाइड किया गया है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं, अगेन थोड़ा सा हम लोग अर्बन कोऑपरेटिव्स के बारे में भी समझ लेते हैं। तो जो अर्बन कोऑपरेटिव्स होते हैं ये केटर करते हैं financial needs of the customer in the urban और द सेमी अर्बन एरियाज। तो जो भी कस्टमर्स हैं अर्बन एरियाज में और सेमी अर्बन एरियाज में, तो उनकी नीड्स को कैटर करने के लिए कौन होते हैं, वो होते हैं urban cooperative banks. Urban cooperative banks primary registered as a cooperative societies, but अगर आपको याद होगा मैंने अभी जस्ट बताया कि इनको डायरेक्ट आरबीआई के सुपरविजन के अंदर रखा गया है। I hope कि आपका जो डाउट है related to the cooperative banks, ये आपका डाउट जो है इस सेशन में कवर हो रहा होगा। हम लोगों ने लास्ट क्लास में कमर्शियल बैंक्स के बारे में डिटेल में बात की थी और आज हम लोग कोऑपरेटिव बैंक्स के बारे में बात कर रहे हैं। ये जो सीरीज आपके लिए लगाई हुई है नो योर बैंकिंग कंसेप्ट, इस सीरीज का uh, जो एम है वही है कि आपके जो इकोनॉमिक्स के जो कंसेप्ट है इनको कवर किया जाए एक एक करके। क्योंकि देखो आप जब करंट अफेयर पढ़ते हो तो अगर आप इन चीज़ों को समझ नहीं पाओगे, ठीक है, फैक्ट्स क्या है, बेसिक क्या है, अगर आपको बेसिक की नॉलेज नहीं होगी तो आपका जो है करंट अफेयर आपको लिंक करना थोड़ा सा, करंट अफेयर लिंक करना या जो फाइनेंशियल अवेयरनेस है या जो banking awareness है वो लिंक करना थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क हमारे लिए बन जाता है। Now let's talk about the significance of cooperative banks. ये जो कोऑपरेटिव बैंक्स है मैम, इनका सिग्निफिकेंस क्या है? तो आप देखोगे कि वो एरियाज जो कि अनबैंक्ड है या अंडर बैंक्ड है, तो उन एरियाज को फाइनेंशियली इंक्लूड किया जा रहा है with the help of these cooperative banks. Rural areas में या पर्टिकुलर सेक्टर में क्रेडिट प्रोवाइड करने से। तो फाइनेंशियल इंक्लूजन आपको यहाँ पे पहला पॉइंट देखने को मिलेगा। इजी एक्सेस टू क्रेडिट, तो यहाँ पे जो क्रेडिट प्रोवाइड किया जाता है वो इजीली जो है अवेलेबल होता है कस्टमर्स को। प्रमोट सेविंग, तो अगेन यहाँ पे जो है सेविंग्स को प्रमोट किया जाता है। लोकल डेवलपमेंट और रूरल डेवलपमेंट, तो जैसा कि हमने देखा जो कि प्राइमरी ऑब्जेक्टिव आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। So these are the significance of having a cooperative banks in India. I hope कि ये सेशन आपको समझ में आ रहा होगा और अच्छा लग रहा होगा। एंड इसी के चलते हुए अगर हम बात करें which is the first cooperative bank in India, तो इंडिया का जो पहला कोऑपरेटिव बैंक रहा ये रहा एनयोनिया कोऑपरेटिव बैंक, जिसको जिसको एसीबीएल कहा जाता है। इसको 1889 वडोदरा गुजरात में जो है एस्टेब्लिश किया गया और ये अभी ऑपरेशनल भी नहीं है। सो, इसी के साथ हमारा आज का सेशन यहीं पर खत्म होता है। बट अगर आपने अभी तक मेरा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो फटाफट से कर लीजिएगा। इसके लिए आपको सर्च करना होगा learn daily with Sheetal ma'am, and आप सर्च भी कर सकते हैं जीएस बाय शीतल। आपको इस टेलीग्राम ग्रुप पे पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है, क्विज यहाँ पे करवाए जाते हैं, infograph infographics related to the current affair, ये सारी चीज़ आपको यहीं पर प्रोवाइड की जाती है। प्लस जो क्लासेस का इन्फॉर्मेशन होता है या फिर अपडेट्स होता है वो भी आपको यहीं पर मिलता है। बट अगर आप बैंक के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऑनगोइंग कोर्सेज में जो है एनरोल कर सकते हो।
टारगेट एक हमारा ग्रुप है या बैच है जिसके अंदर आप Bank and SSC दोनों के लिए एनरोल कर सकते हो, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जिनको लगता है कि मैम सिलेबस तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है, तो क्यों ना जो है हम अदर एग्जाम्स को भी जो है देते हुए चलें। तो यहाँ पे ये ग्रुप, ये जो बैच जो है इसमें Bank and SSC एग्जाम्स को कवर किया जाएगा। एंड अगेन अगर आप इसके अंदर एनरोल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। एक है हमारा SBI PO prelims to interview, ये इसका जो फाउंडेशन बैच 5 है ये शुरू हो गया है। आप हमारे SBI PO बैच के अंदर भी एनरोल कर सकते हैं। Officers Bank, तो सभी एग्जाम्स मेगा एग्जाम्स के लिए, बैंक एग्जाम्स के लिए आप हमारे Officers Megapack के अंदर एनरोल कर सकते हैं। एंड अगेन आप आरबीआई ग्रेड बी को टारगेट कर रहे हैं, फेज 1 से लेकर इंटरव्यू तक जो है आप हमारे आरबीआई ग्रेड बी कोर्स के अंदर एनरोल कर सकते हैं। So thank you so much. But किसी भी कोर्स में एनरोल करने के लिए जो आपके लिए कोड होने वाला है, ठीक है, जिससे आपको मिलेगा सबसे ज्यादा डिस्काउंट, वो होता है फैकल्टी कोड और S J live, S J live के साथ ही आपको मिलेगा maximum discount on studyiq courses. तो ये कोड जो है ये लगाना मत भूलिएगा, इसी कोड के साथ आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिलने वाला है। अगेन कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जो आरआरबी एनटीपीसी को टारगेट कर रहे हैं, तो RRB NTPC foundation course start हो चुका है, आप हमारे आरआरबी एनटीपीसी कोर्स के अंदर भी एनरोल कर सकते हैं। सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। Thank you so much, bye bye, take care, मिलते हैं।
Study IQ Bank and SSC, शुरुआत से सफलता तक।